आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि अपने Aadhar Card में pan card को लिंक करना बहुत ही ज़रूरी है। 31 मार्च तक में अगर आप दोस्तों अपने Aadhar Card को pan card से लिंक नहीं करते हैं तो दोस्तों आपका pan card इनएक्टिव हो जाएगा, यानी कि निष्क्रिय हो जाएगा। तो दोस्तों आपको pan card को Aadhar Card से लिंक करना बहुत ही ज़रूरी है 31 मार्च से पहले। अगर आप 31 मार्च से पहले अपने pan card को Aadhar Card से लिंक नहीं करते हैं तो आपका बहुत सारा सर्विस pan card से बंद कर दिया जाता है, जैसे कि केवाईसी नहीं कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप अपने नया अकाउंट नहीं ओपन कर सकते हैं, तो बहुत सारे सर्विस को बंद कर दिया जाएगा। इसीलिए 31 मार्च से पहले आपको अपने pan card में Aadhar Card को लिंक करना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप pan card में Aadhar Card को लिंक कर सकते हैं ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए doston शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। मैं इसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप जा सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे इंस्टॉल डाउन करना है। सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपके Aadhar Card में pan card link है या नहीं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, Link Aadhaar स्टेटस का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, Link Aadhaar स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपके Aadhar Card में pan card link है या नहीं। अगर लिंक है तो आपको पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या डालना है, pan card का नंबर डालना है ऊपर में। उसके बाद नीचे में आपको Aadhar Card का नंबर डाल देना है। उसके बाद व्यू Link Aadhaar स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों मैं अपने यहाँ पे pan card का नंबर, Aadhar Card का नंबर डालकर व्यू लिंक स्टेटस मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसा कि मैं पूरा डिटेल डाल दिया हूँ। अब दोस्तों मैं व्यू लिंक स्टेटस के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे दोस्तों बोल रहा है PAN not linked with Aadhaar, please click link Aadhaar link to your Aadhaar with PAN. तो दोस्तों मेरा यहाँ पे pan card Aadhar card से लिंक नहीं है, तो लिंक करने के लिए आपको करना क्या होगा, Link Aadhaar का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा ब्लू कलर में, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। PAN को aadhaar से लिंक करने के लिए आपको Link Aadhaar के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब दोस्तों यहाँ पे आपको pan card का नंबर सबसे पहले आपको डाल देना है। उसके बाद Aadhar Card का नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद नीचे में वैलिडेट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों मैं अपने pan card का नंबर, Aadhar Card का नंबर यहाँ पे डालकर वैलिडेट पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसा कि मैं अपने यहाँ पे पूरा डिटेल दे दिया हूँ। अब दोस्तों मैं करता क्या हूँ, नीचे में वैलिडेट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप वैलिडेट के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे कुछ इंट्रोडक्शन दिया गया है। यहाँ पे आप PAN को aadhaar से लिंक करेंगे तो यहाँ पे बताया गया कि एक हज़ार रुपये का फाइन लगता है और दोस्तों यहाँ पे आपको चार से पाँच दिन लगता है PAN से aadhaar link होने में। आपको करना क्या है, continue to pay through e pay tax के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों सबसे पहले आपको pan card का नंबर डालना है, फिर से आपको कंफर्म में pan card नंबर डाल देना है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालना है, जो मोबाइल नंबर आपके Aadhar Card में लिंक है, रजिस्टर्ड है, वो मोबाइल नंबर डालकर नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैं दोस्तों अपना pan card का नंबर, मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दिया। अब दोस्तों करना क्या है, नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके Aadhar Card में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको डालकर नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे बोल रहा है you have successfully verify through mobile number OTP, ठीक है। तो दोस्तों आपको ओटीपी वेरीफाई हो चुका है। अब दोस्तों नीचे में आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको तीन प्रकार का पेमेंट करने के लिए दिया जा रहा है, पर दोस्तों आपको करना क्या है, इनकम टैक्स वाला जो फर्स्ट ऑप्शन है इस पर आपको नीचे में देख सकते हैं प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। फर्स्ट ऑप्शन जो इनकम टैक्स वाला है उसके नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको असेसमेंट ईयर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब दोस्तों कौन सा ईयर आपको सेलेक्ट करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे 2023 से 24 वाला जो फर्स्ट ऑप्शन है उसको आपको सेलेक्ट करना है। 2023 से 24 वाला आपको सेलेक्ट करना है। नीचे में आपका ऑटोमेटिक फाइनेंशियल ईयर आ जाएगा और दोस्तों असेसमेंट ईयर भी आपका आ जाएगा 2023 से 24। अब दोस्तों करना क्या है, टाइप ऑफ पेमेंट यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद अदर रिसिप्ट 500 वाला जो ऑप्शन है फर्स्ट वाला, सिंपली आपको अदर रिसिप्ट 500 वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही दोस्तों अदर रिसिप्ट 500 वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों नीचे आपको चलना है, नीचे आने के बाद नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको नीचे इंस्टॉल रन करना है, यानी कि आपको नीचे चले आना। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक पेमेंट ले लिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे नीचे में अदर में आपका एक हज़ार रुपये यहाँ पे पेमेंट करने के लिए दे रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं अदर में एक हज़ार रुपये पेमेंट करने के लिए दे रहा है। उसके बाद आपको नीचे चलना, नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे पेमेंट करने के लिए बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले ऑप्शन दे रहा है नेट बैंकिंग से, और दोस्तों यहाँ पे debit card pay at bank counter, उसके बाद आरटीजीएस एनईएफटी, उसके बाद एक ऑप्शन आपको फिर से आपको दे रहा है, यहाँ पे पे गेटवे का ऑप्शन भी दे रहा है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट करना चाहता हूँ। तो दोस्तों आप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं डेबिट कार्ड पे क्लिक करें, नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं नेट बैंकिंग पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा बैंक दिया गया है। अगर दोस्तों इसमें आपका कोई सा भी बैंक नहीं है तो यहाँ पे अदर बैंक का एक ऑप्शन दिया गया है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है।
उसके बाद अदर बैंक यहाँ के नीचे में देखेंगे सेलेक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका बैंक है उस पर सेलेक्ट करेंगे। जैसा कि मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा का है, मैं बैंक ऑफ बड़ौदा वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको थोड़ा नीचे आपको इंस्टॉलमेंट करना है, उसके बाद सबसे नीचे आपको आ जाना। नीचे में देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है एक हज़ार आपको पेमेंट करने के लिए, तो आपको करना क्या होगा, इस पे नाउ वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे इंट्रोडक्शन दिया गया, पर दोस्तों आपको I agree the term and condition वाला ऑप्शन आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उसका सबमिट टू बैंक का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों उस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा का यूजर आईडी आपको डाल देना है, यानी कि नेट बैंकिंग का यूजर आईडी आपको डालकर लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, लॉगिन पे क्लिक करके उसका पासवर्ड डालकर लॉगिन पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों पेमेंट करने का डायरेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। आपको क्या करना है, नीचे इंस्टॉल करना, नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको डेबिट अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसा कि मैं अपने अकाउंट नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे सब चीज़ आप अच्छे से देख लेंगे। वहाँ पे दोस्तों आपको एक हज़ार पेमेंट करना है, तो आपको करना क्या होगा, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे प्रीव्यू दिखाया जाएगा। प्रीव्यू डिटेल में आपको पूरा चीज़ दिखाया जाएगा, जो भी आप यहाँ पे डिटेल दिए हैं सब चीज़ सही है। तो आपको क्या करना है, नीचे इंस्टॉल करना है। नीचे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों रिमार्क में आपको यहाँ पे कुछ लिख देना, जैसे कि यहाँ पे डिपॉजिट मैं लिख देता हूँ। उसके बाद दोस्तों अपने नेट बैंकिंग यानी कि बैंक ऑफ बड़ौदा का नेट बैंकिंग जो है उसका ट्रांजैक्शन पासवर्ड यहाँ पे डालकर नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे दोस्तों मैं अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड यहाँ पे डाल दिया और यहाँ पे रिमार्क में डिपॉजिट लिख दिया हूँ। अब दोस्तों मैं करता क्या हूँ, नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिक रिफ्रेश लगा, आपको कुछ नहीं करना, आपको छोड़ देना है। आपको कुछ ही सेकंड में यहाँ पे दोस्तों आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा और आपका pan card Aadhaar card से लिंक करने का पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। अब दोस्तों पेमेंट करने के बाद यहाँ पे कितने दिन में लिंक होता है, चार से पाँच दिन के अंदर आपका pan card Aadhaar card से लिंक हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे चालान आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों बोल रहा है the challan payment ये सक्सेसफुली, डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना चालान यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे पूरा डिटेल आपका दिखाई देगा, कितना पेमेंट आप किए हैं, कितने तारीख को किए हैं, कितने डेट को किए हैं, pan card नंबर क्या है, pan card में नाम क्या है, सभी चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगा। पर दोस्तों आपको लिंक होने में चार से पाँच दिन लगता है, तो आपको वेट करना है। वेट करने के बाद दोस्तों फिर से आपको इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको डाउनलोड कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको चालान डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपका पीडीएफ फाइल कुछ ही सेकंड में डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको चार से पाँच दिन का वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे फिर से आपको चले आना है। फिर से आने के बाद आपको क्या करना है, रिक्वेस्ट आपको भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको रिक्वेस्ट भेजने के लिए आपको करना क्या होगा, इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। यहाँ पे दोस्तों income tax official website पे मैं आ चुका हूँ। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, नीचे आपको जाने के बाद लिंक आधार का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो सिंपल से आपको लिंक आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लिंक आधार के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या हो, नीचे आपको इंस्टॉल डाउन करना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना PAN नंबर डालना है, उसके बाद आधार नंबर डालना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में देखिए वैलिडेट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों pan card आधार नंबर डालने के बाद आपको करना क्या है, वैलिडेट के ऑप्शन पे आप क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे बोल रहा है your payment detail are verify, please click continue to proceed, please submission of Aadhaar PAN linked request. तो रिक्वेस्ट आपको भेजना पड़ेगा, पर दोस्तों चार से पाँच दिन के बाद आप रिक्वेस्ट भेजेंगे। पेमेंट करने के बाद चार से पाँच दिन के बाद आप रिक्वेस्ट भेजेंगे। रिक्वेस्ट भेजने के लिए आपको वही सिर्फ सेम प्रोसेस में आपको कर लेना है, उसको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐसा नहीं दोस्तों आप पेमेंट करने के बाद तुरंत ही आप रिक्वेस्ट भेजेंगे, ऐसा नहीं है। आपको क्या करना है, चार से पाँच दिन आपको वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको रिक्वेस्ट भेजने के लिए सेम प्रोसेस में Aadhaar number PAN card number डालेंगे, उसको कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। आपको दोस्तों यहाँ पे आपका Aadhar Card का नंबर आ जाएगा और आपके Aadhar Card में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर को डालकर दोनों चेकबॉक्स पे आपको क्लिक करके लिंक आधार पे क्लिक करेंगे, आपका रिक्वेस्ट चला जाएगा। पर दोस्तों ये रिक्वेस्ट आपको तभी भेजना है जब आप पेमेंट करेंगे, चार पाँच चार से पाँच दिन के बाद ही आपको रिक्वेस्ट भेजना है, ठीक है। उसके बाद जब आपका Aadhar Card link हो जाएगा, उसके बाद आधार लिंक स्टेटस पे आपको क्लिक करके अपने pan card को Aadhar Card से लिंक हुआ या नहीं वो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं। अगर लिंक हो गया होगा तो आपको दिखा देगा कि आपका लिंक हो गया है।